Hello students, welcome to the session. और Noun की थ्योरी को कंटिन्यू करेंगे। प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने जहाँ पर जो वर्ड डिस्कस किया था वो 76 था, स्पॉइल्स को पढ़ा और इसके बारे में आपको जानना पड़ेगा कि स्पॉइल को एक वर्ब की तरह भी यूज किया जा सकता है। अगर हम इस पे स्पॉइल को एज ए वर्ब लेते हैं तो इसका मतलब होता है गंदा कर देना, खराब कर देना। You have spoiled my chair, ठीक है। Movies are spoiling the youth, आज की जो मूवीज हैं युवाओं को बिगाड़ रही हैं, तो ये वर्ब की तरह भी यूज किया जाता है। But as and when, whenever, whenever we use spoil as a noun, इसको स्पॉइल्स लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वर्ड तो हम लोगों ने कर लिया था और सेवेंटी फिफ्थ वर्ड वहाँ रह गया था और ये है विनिंग्स। uh, ये एक जेरंड नहीं है, uh, ये एक Noun है विनिंग्स। uh, आपको दिखाई पड़ेगा प्रतियोगिता खेल आदि में जीती हुई धनराशि, जीता हुआ माल, money that somebody wins in a competition और बाय गैम्बलिंग। आजकल uh, आप ऑनलाइन वेबसाइट्स, ऑनलाइन ऐप्स हैं जिसमें लोग बेट करते हैं, पैसा लगाते हैं, शर्त लगाते हैं और uh, पैसा बनाते हैं। तो विनिंग्स, जुए में या खेल में जीती गई धनराशि जो है, जीता गया इनाम जो है, उसे विनिंग्स कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं एंड दैट इज स्वीपिंग्स। घर में आ, अगर आपकी एज 18 के आसपास है तो इस एज तक कभी घर में आपने झाड़ू लगाई होगी और झाड़ू लगाने से जो कूड़ा करकट इकट्ठा होता है उसे कहते हैं sweepings. Things collected by sweeping. Sweepings जो है एक Noun है, कूड़ा करकट, आ, ये, और ये जो है आपका एक जेरंड है, जेरंड है। अब इसके आगे एक वर्ड और लिखा हुआ है रिफ्यूज। अगर हम स्वीपिंग्स की बात करें तो जो कूड़ा करकट होता है कुछ ऐसा होता है, आ, इसे इकट्ठा कर लेते हैं, ठीक है। अब जो वर्ड रिफ्यूज है, आ, अगर आप इसको वर्ब की तरह देखें तो क्या होता है, अस्वीकार कर देना। लेकिन रिफ्यूज को एज ए Noun लेकर आओगे, अगर एक Noun लेके आओगे तो इसका मतलब है झाड़ू लगाने के बाद जो कूड़ा करकट इकट्ठा होता है उसे रिफ्यूज कहा जाता है। कुछ और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं हम यहाँ पे। रिफ्यूज अनकाउंटेबल Noun है और इसे रिफ्यूजेस नहीं लिखा जा सकता, लेकिन अगर इसके लिए आप स्वीपिंग का यूज करेंगे तो आपको लिखना होगा स्वीपिंग्स जो लिखा हुआ है। Waste material that has been thrown away, rubbish. Domestic refuse, household refuse, घर का कूड़ा करकट। द सिटी रिफ्यूज डंप, पूरे शहर का जो कूड़ा होता है जहाँ पे डंप किया जाता है, इकट्ठा किया जाता है, उस जगह को कहा जाएगा the city refuse dump. Refuse collection, refuse का मतलब यहाँ पे अस्वीकार करना नहीं है, कूड़ा करकट कलेक्शन, घर में आते हैं वो कूड़ा करकट ले जाते हैं, वो कहलाएगा। तो रिफ्यूज एक Noun है यहाँ पर, ये, ये एक Noun है और यहाँ पर एक वर्ब नहीं है। अगर आप अगली बार रिफ्यूज को देखें तो सेंटेंस में देख लीजिएगा इसका यूज वर्ब की तरह किया गया है या Noun की तरह। और रबिश कूड़ा करकट तो है ही है। तो आ, इस सेट में हमारे पास जो इस समय प्रेजेंटेशन है, हमारे पास जो स्लाइड है, स्वीपिंग्स है, हमारे पास रिफ्यूज है और हमारे पास रबिश है, ये चीज़ें हमारे पास हैं, ठीक है। लॉजिंग्स नॉन फाइनाइट वर्ब्स में हमने इसको डिस्कस किया। आ, किराए पर रहने के लिए कमरा। अब आप लोग अगर स्टूडेंट्स हैं और आप स्टूडेंट्स ही हैं और अपने घर से दूर रह रहे हैं तो आप लॉजिंग्स में रहते हैं, ठीक है। अब जो ये वर्ड लॉजिंग लिखा हुआ है मैंने, लॉजिंग, और इसको फुल बोर्ड एंड लॉजिंग, इसका एक अलग यूज है। Lodgings, it is cheaper to live in lodging नहीं, लॉजिंग्स ही आएगा। जैसे आप किराए पर जब रहते हैं तो a room in someone's house which you live in and pay rent for, ठीक है ना। आ, इसका एक स्पेसिफिक यूज है बोर्ड एंड लॉजिंग। अगर मैं कहता हूँ आपके होटल की booking full board and lodging है तो a room to stay in and all meals. All meals का मतलब इसमें ब्रेकफास्ट, इसमें लंच और इसमें डिनर इंक्लूडेड है। ब्रेकफास्ट आप रहिए भी होटल में, आपको ब्रेकफास्ट भी मिलेगा, लंच भी मिलेगा और डिनर भी मिलेगा, ठीक है। तो उसे लॉजिंग कहा जाता है, स्पेशल यूज में आता है, होटल्स की बुकिंग वगैरह में इसका यूज किया जाता है। लेकिन आ, रहने के लिए आ, जो आप रूम रेंट पे लेते हैं उसे आ, रूम, तो आप अगर नॉर्मल नाउन बोले रूम तो आप रूम कह सकते हैं, लेकिन सही वर्ड जो है वो है लॉजिंग्स। नेक्स्ट वर्ड पे चलेंगे और नेक्स्ट वर्ड जो है हमारा एक्सप्लॉइट्स। कभी बचपन में अगर आपने हिंदी में कुछ कविताएँ पढ़ी हो तो शेख चिल्ली के कारनामे, भारतीय सेना के कारनामे, ऐसे करके चीजें आती हैं जो हम लोग पढ़ते हैं। तो एक्सप्लॉइट्स साहसिक कार्य या कारनामा। एक्सप्लॉइट एज ए वर्ब शोषण करना या दोहन करना होता है। अगर मैं एक्सप्लॉइट को एज ए वर्ब लेके आता हूं तो exploit as a verb to use something fairly, that is दोहन करना। जैसे ग्राउंड वाटर को हम लोग एक्सप्लॉइट करते हैं तो जितना ह्यूमंस के सर्वाइवल के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट है उतना ही आप अगर यूज कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं हम ग्राउंड वाटर को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। लेकिन दूसरा देखिएगा, टू यूज समथिंग अनफेयरली, अगर आप किसी चीज को अनुचित तरीके से प्रयोग कर रहे हैं तो आप इसे कहते हैं शोषण करना, दुरुपयोग करना। तो एक्सप्लॉइट के दो मीनिंग है, दोहन करना, मैं हिंदी में नहीं लिख रहा हूं, और शोषण करना। आपसे मैंने, आप एक प्राइवेट जॉब में काम कर रहे हैं और आपसे मैं 15 आवर्स काम करा रहा हूं तो मैं आपको एक्सप्लॉइट कर रहा हूं, ठीक है। आ, ये वर्ब की तरह है, लेकिन जब नाउन की तरह यूज किया जाएगा तो वर्ड आएगा एक्सप्लॉइट्स, फिर उस केस में आप एक्सप्लॉइट वर्ड का यूज नहीं कर सकते। हिज एक्सप्लॉइट्स वर लेजेंडरी, उसके कारनामे, साहसिक कार्य, समथिंग ब्रेव, एक्साइटिंग और इंटरेस्टिंग, भारतीय सेना के कारनामे, सचिन तेंदुलकर के कारनामे, महेंद्र सिंह धोनी के कारनामे, ये जो वर्ड है ऐसा आएगा, ठीक है। We'll move to next word and that is called guts.
आ, आ, कई बार हम लैंग्वेज में कहते हैं गट्स हैं तेरे अंदर, गट्स हैं तेरे अंदर, तेरे अंदर किस, किसी कार्य को करने की क्षमता है, आ, कुछ डिटर्मिनेशन है, संकल्प है। लेकिन गट्स का जो वास्तव मतलब है, आ, उदर के चारों ओर के अंग, विशेषता पशु में, the organs in and around the stomach, जो हमारा स्टमक है इसमें जो ऑर्गन्स है इन्हें कहा जाता है गट्स। ठीक है, I will cook fish, I will only cook fish if the guts have been removed. तो गट्स को हटा, गंदगी सी जो होती है सब हटा दिया जाएगा और जो बाहरी पार्ट होता है फिश का वो खाया जाता है। मैंने तो कभी नहीं खाया, अगर आप फिश को कंज्यूम करते हैं तो आप इसे जानते होंगे गट्स। तो गट्स स्टमक्स में जो ऑर्गन्स मिलते हैं उन्हें कहा जाता है। और इसका जो सेकंड मीनिंग जो कि फिगरेटिव है, साहस और दृढ़, courage and determination. Ravi has the guts to become an officer. Ravi के अंदर है दमखम, रवि के अंदर है दृढ़ निश्चय, करेज एंड डिटर्मिनेशन। और अगर आपके अंदर करेज और डिटर्मिनेशन है तो आगे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन इसका मतलब बस यही है, टू डू समथिंग डिफिकल्ट और अनप्लेजेंट। क्या कमांडो बन सकते हो? अरे मेरा मन नहीं है कमांडो बनने का, ऐसे नहीं चलेगा। कमांडो बनने का मन नहीं है, कमांडो बनने का साहस नहीं है तुम्हारे अंदर, you don't have the guts. तो अगर मैं कहता हूँ दैट, uh, uh, डेड बॉडी है, डेड बॉडी के गट्स नहीं है, तो जो स्टमक के जो ऑर्गन्स हैं इनको निकाल दिया गया है। जनरली पोस्टमार्टम में यही किया जाता है, ठीक है। और अगर एक व्यक्ति के लिए जो जीवित है, हम कहते हैं आप तुम्हारे अंदर गट्स नहीं है, तो तुम्हारे अंदर साहस और निश्चय किसी कठिन कार्य को या किसी अप्रिय कार्य को करने का तुम्हारे अंदर साहस और दृढ़ निश्चय नहीं है, तो दैट इज गट्स। और दोनों ही केस में आपको गट्स ही यूज करना पड़ेगा, आपको, अ, गट्स ही यूज करना पड़ेगा। वर्ब जो आएगी वो आपकी प्लूरल आएगी। नेक्स्ट पार्ट पे चलेंगे, एंड दैट इज ईव्स। आप एक जेन्युइन क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हैं, सर वाकई में क्या जरूरत है इतने सारे वर्ड्स को पढ़ने की? Not necessarily, not necessarily, but it is always good to at least have a walk through through these videos. एक बार इन वीडियोज को देख लीजिए और अगर आप, अ, दोबारा अपने नोट्स को भी देखेंगे तो आप इनको बहुत इजीली, अ, रिकॉल कर सकते हैं। नाउ ईव्स जो होता है, दीवार से बाहर निकलती हुई झुकी छत का किनारा या छज्जा, the edges of a roof that stick out over the walls. तो ये है क्या? तो ये चीजें जो है, ये, ये जो आपको दिखाई पड़ रहा है, ये, ये ईव्स है, ठीक है, ये ईव्स है। तो झुका हुआ है, दीवार से बाहर निकली हुई झुकी छत का किनारा जो होता है दैट इज कॉल्ड ईव्स। तो इस केस में ईव का प्रयोग नहीं किया जाएगा। तो सर क्या जरूरत है इसका, हम तो आम जीवन में प्रयोग करते नहीं है। आ, तो वन वर्ड में कर सकते हैं। अब कंपटीशन है, कंपटीशन में कुछ भी आ सकता है, ठीक है। ईव्स जो है इसे कहा जाता है जो छत से निकला हुआ झुकी हुई छत है और जो बाहर जो एजेस निकली हुई है इसको कहा जाता है ईव्स। नेक्स्ट वर्ड में आएँगे कॉन्फाइंस।
कॉन्फाइंस, अगर आप देखेंगे सीमाएं, लिमिट्स और बॉर्डर्स। It is beyond the confines of human knowledge, ये मानव ज्ञान की सीमाओं से परे है। We must operate within the confines of the law. Now within the confine, अगर मैं कहता हूं कन्फाइन एज अ वर्ब, किसी को कैद कर लेना, किसी को बाहर जाने से रोक देना, कैद करना, ठीक है। और, अ, जो आपका Noun है कन्फाइनमेंट, एक Noun इसका जो, अ, आता है वो आता है कैद। कैद का मतलब, अ, हर बार जेल में नहीं, आ, आप लोगों ने मेरी फीस नहीं दी है और मैं आपने, मैंने आपको क्लास में कैद कर लिया है, तो इम्प्रिजन करना ये तो वर्ड नहीं होगा, क्योंकि फॉर्मली आपको, आ, गवर्नमेंट के द्वारा ऑपरेटेड जेल्स में मैं नहीं रख रहा हूँ, लेकिन मैंने रूम में ही बंद कर लिया है आपको, ठीक है। तो मैंने कन्फाइन कर लिया है और वो रूम जिसमें आपको बंद किया गया है, आ, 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 उसमें रूम हो गया, और इस कैद को क्या कहा जाएगा, कन्फाइनमेंट। तो इन वर्ड्स को भी देखिएगा। लेकिन जब हम बात करते हैं Noun की कन्फाइंस की, तो दैट इज मीन्स लिमिट्स और borders. It is beyond the beyond the confines of human knowledge, ये मानव, मानव ज्ञान के सीमाओं से परे है, मतलब हमारी समझ में नहीं आएगा। Within the confines of the law, कानून के दायरे में रहकर, कानून के सीमा में रहकर हमें काम करना है। तो एटी सेकेंड, uh, कॉन्फाइंस, ठीक है। Then we come to the word obsequies. Obsequies actually, uh, एक बहुत कॉमनली यूज्ड वर्ड है, uh, जिसको हम वन वर्ड में यूज करते हैं, and that is ceremonies at a funeral, अंतिम संस्कार। जब डेड बॉडी को ले जाते हैं तो क्रिश्चियंस, uh, भी कुछ सेरेमनीज परफॉर्म करते हैं, uh, हिंदूज भी करते हैं, मुस्लिम्स भी करते हैं। तो, uh, किसी के दाह संस्कार पे जो स-, जो, uh, पूजा पाठ जो भी काम किए जाते हैं, दैट इज कॉल्ड ऑब्सिक्वेंस, ठीक ना। We come to the word ashes. Ashes, अगर हम केवल बात करें ऐश की, तो ये क्या होता है, राख, राख होता है। तो, आ, एशेज और, आ, भस्म, दाह संस्कार के अवशेष, the ash that remains when a dead person's body is burn. जब एक व्यक्ति के शरीर को जला दिया जाता है तो जो धूल बचती है उसे कहा जाता है एशेज। हिज, उस केस में ऐश नहीं आएगा, उस केस में एशेज ही आएगा और ये प्लूरल नंबर में यूज किया जाएगा। अगर आप अभी छोटे हैं तो शायद आप किसी के क्रिमेशन में ना गए हों, लेकिन अगर गए हैं तो डेड बॉडी जलने की एक बहुत अच्छा वर्ड नहीं है जो मैं आपके साथ यूज कर रहा हूँ। डेड बॉडी के जलने के बाद या बर्न होने के बाद, क्रिमेट होने के बाद जो रिमेन्स बचते हैं उसे कहा जाता है एशेज, ठीक है।
अब इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक एशेज ट्रॉफी है, एशेज ट्रॉफी है, तो वो किसी स्टंप को जलाकर राख बना ली गई है और एक छोटी सी अर्न में उसको रखा गया है। वो आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। एशेज ट्रॉफी एक्चुअली ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में होती है और इसकी भी कहानी है, आ, वो आप नेट पे चेक कर लीजिएगा, वरना फिर वीडियो बहुत लेंथी होंगे। Second, a situation in which something is completely destroyed. Of course अगर मैं फाइनेंसेस में काम कर रहा हूँ, सीबीआई में काम कर रहा हूँ या मैं बैंक में काम कर रहा हूँ, किसी भी डिपार्टमेंट में फंक्शन कर रहा हूँ, तो एक्चुअली मैं पहले मीनिंग को तो यूज शायद कम ही करूँ, लेकिन सेकंड जो a situation in which something is completely destroyed, all her hopes and dreams had turn to ashes. आपके समय में जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आ, ऐसे लिविंग पॉलिटिशियंस होंगे आ, जिनके प्राइम मिनिस्टर बनने की उम्मीदें हमेशा के लिए ख़त्म हो गई हैं। क्योंकि मैं एक स्पेसिफिक नेम नहीं लूँगा क्योंकि आप डिफरेंट टाइम पीरियड में इस वीडियो को देखेंगे। The organisation has risen from the ashes to become very successful. ठीक है, और has risen from the ashes मतलब बिल्कुल बर्बाद होने के बाद फिर से खड़ा हो गया। तो एक्चुअली एक ईडियम भी आता है, to rise from rise like a phoenix from the ashes. ये ईडियम फ्रेज में देख लीजिएगा, एक बार खत्म होने के बाद पुनः जो है दोबारा से सक्सेसफुल हो जाना। जैसे बिजनेसमैन है कोई, और ये ईडियम फ्रेज के वीडियो में आप इसे चेक कर सकते हैं, और आ, आ, उसका पूरा बिजनेस खराब हो गया, but he has risen from the ashes, he to rise from the ashes मतलब एक बर्बादी से पुनः खड़े हो जाना, पुनः सफल हो जाना। तो ये तो आ गया आपका एशेज। ठीक है ना, जो एक वर्ड मैंने यूज किया था कि जो एशेज ट्रॉफी है वो अर्न में रखी है, छोटा सा, छोटी सी है वो, ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी ट्रॉफी है। ठीक है ना, अर्न एक्चुअली अस्थि कलश, container used to hold the powder ashes that is left when a dead person has been burned, cremated. तो जिस पात्र में जो है हम एक मृत व्यक्ति की अस्थियाँ या कहिए जो राख है रखते हैं, उसे अर्न कहा जाता है। नाउ अगर आप रेलवे स्टेशन पे गए होंगे तो चाय वाला इसमें चाय बेच रहा होता है या ट्रेन में चाय बेचने आता है तो ये लेकर आता है, इसे भी अर्न कहा जाता है। A large metal container with a tap, tap ये रहा आपका, use for making and और सर्विंग टी और कॉफी, चाय और कॉफी सर्व करने के लिए इस कंटेनर का यूज किया जाता है। This is called urn. तो दोनों ही अर्न है, यू आर एन, ये चाय, चाय डिस्पेंस करने के लिए यूज होता है और इसमें हम एशेज को रखते हैं। ठीक है, अब आप खुद सोचिएगा नॉर्मल लाइफ में जो वर्ड यूज किया जाएगा वो इसके सेकंड मीनिंग में आएगा।
ठीक, तो अब हम नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं और नेक्स्ट वर्ड है कार्ड्स। नाउ कार्ड्स जब हम बात करते हैं, चलो ताश खेलते हैं, तो लेट्स प्ले कार्ड नहीं होगा, let's play cards, let's have a game of cards, who wants to play cards. आप इस एस को हटा नहीं सकते, ठीक है। कार्ड, ताश के खेल को जो कहा जाता है, that is cards. Next word पे चलते हैं, क्रेडेंशियल्स। ये सारे Nouns हैं एक्चुअली, आपको लग रहा होगा वोकैब पढ़ रहे हैं, एक्चुअली ये Nouns हैं सारे, और ये Noun के टॉपिक में इंक्लूड किए जाते हैं। क्रेडेंशियल्स, गुण, प्रशिक्षण, अनुभव जिसकी व्यक्ति, जिसकी वजह से एक व्यक्ति को किसी कार्य के लिए उपयुक्त माना जाता है। आ, ये तो इसकी हो गई डेफिनेशन। आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, आप किसी भी पोस्ट के लिए कंटेस्ट कर रहे हैं, तो आपके पास क्रेडेंशियल्स तो होंगे ना, minimum educational qualification, age requirement, domicile का रिक्वायरमेंट कि भाई इस क्षेत्र का नागरिक होना चाहिए, आप इसके भी हैं, आपको एक ग्रेजुएट होना चाहिए, आप एक ग्रेजुएट भी हैं, you should be below 25 years of age, आप 25 इयर्स के एज भी हैं। तो ये सभी चीज़ें मिल के जो बनाती हैं वो बनाती हैं क्रेडेंशियल्स। अगर मैं बोलता हूँ he has the perfect credentials to become a fast bowler, तो फास्ट बॉलर बनने के लिए क्या क्या जो क्वालिटी चाहिए वो क्या हो गई, क्रेडेंशियल्स। कभी भी क्रेडेंशियल विदाउट एस क्रेडेंशियल नहीं बोला जाएगा, the word will always remain credentials. तो ये आपके फिलर्स के हिसाब से आप फॉर्मल लैंग्वेज में काफ़ी इस वर्ड को यूज करते हैं और ये है क्रेडेंशियल्स। द क्वालिटीज, ट्रेनिंग और experience that make somebody suitable to do something. He has the perfect credential to become the principal of our college. तो प्रिंसिपल बनने के लिए जो जो गुण, प्रशिक्षण, अनुभव, बस केवल ये इतना याद करना है आपको, गुण, प्रशिक्षण, अनुभव, क्वालिटीज, ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस, और किसके लिए, हर एक कार्य के लिए अलग-अलग होता है, तो क्रेडेंशियल्स है। नाउ सेकंड मीनिंग है, देखिएगा, व्यक्ति की शिक्षा, ट्रेनिंग आदि को सत्यापित करवाने वाला डॉक्यूमेंट्स, बस। तो वो डॉक्यूमेंट्स जो ये क्वालिटीज क्या होंगी, क्वालिटीज वो भी क्रेडेंशियल्स हैं, और क्वालिटीज को प्रूव करने के लिए आपके पास जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी क्या होंगे, क्रेडेंशियल्स। आप कहते हैं कि आप एक फास्ट बॉलर बन सकते हैं, तो आपके पास कुछ सर्टिफिकेट्स होंगे कि आपने किस कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया, या आपके पास कुछ न्यूज़पेपर कटिंग्स होंगी जो ये प्रूव करेंगी कि आपको एक अच्छे बॉलर के रूप में एक्नॉलेज किया गया। तो अगर आप डॉक्यूमेंट्स आप जो दिखाते हैं कि आपके अंदर ये, ये क्वालिटी है, ये क्वालिफिकेशन है, तो उस डॉक्यूमेंट्स को कहा जाता है क्रेडेंशियल्स। तो क्रेडेंशियल्स का हमने दो जगह यूज किया, क्वालिटीज, क्वालिटीज ये भी क्रेडेंशियल्स हैं, और क्वालिटीज को प्रूव करने वाले जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये भी जो है हमारे क्रेडेंशियल्स ही हैं, ठीक है। और इससे अच्छा मैं आप क्या ही समझाऊं, आप, आप ऑफलाइन में भी पढ़ें, ऑनलाइन में पढ़ें, इसमें कोई डिफरेंस नहीं आने जा रहा है, क्रेडेंशियल्स ऐसे ही समझाया जाएगा। नेक्स्ट वर्ड पे चलेंगे, एंड दैट इज लिविंग्स।
नाउ लीविंग्स, अभी आपने देखा स्वीपिंग्स देखा, इसी वीडियो में देखा, आ, आपने विनिंग्स देखा आपने, ठीक है। लीविंग्स एक्चुअली झूठन, आ, जूठन शायद जूठन सही लिखा हुआ हिंदी में देख लीजिएगा। Something that you leave because you do not want it, specially food. आप रेस्टोरेंट जाते हैं और आ, आपने जो बल्क में खाना ऑर्डर कर लिया, लेकिन जो बच गया वो कहलाता है लीविंग्स। तो जो आ, किसी चीज़ का प्रयोग करने के बाद जो चीज़ बच जाए उसे कहा जाएगा लीविंग्स। सफाई करने के बाद जो मिला जाए वो स्वीपिंग्स। जुए में या खेल में जीता जाए विनिंग्स, ठीक है, तो लीविंग्स हो गया। Then we have two words, greens and blues. अब आप कहोगे सर ग्रीन तो हरा, हरे कैसे बोलोगे, और ब्लू नीला, नीले कैसे बोलोगे? तो इनके Noun की तरह आ रहे हैं और इनके मीनिंग अलग है। नाउ जब भी हम बात कर रहे हैं ग्रीन्स की तो इसका मतलब है आ, हरी सब्जियां, vegetables with dark green leaves, ठीक है। तो ईट अप योर ग्रीन्स, जितनी हरी सब्जियां हैं खाइए। It is important to eat fresh greens. यहाँ पे ग्रीन्स लगाया जा रहा है, ग्रीन्स, ये जरूरी है कि आप जो है फ्रेश हरी सब्जियां हर दिन खाएं। तो it is not green, it is called greens. Now blues, blues मतलब ये वाला पढ़ लीजिएगा, a feeling of sadness, depression, बस। I am in the blues. आइए सर चलिए पार्टी करते हैं, नहीं बेटा मैं नहीं आ पाऊंगा, I am in the blues, मैं बहुत निराश हूँ इस समय, बहुत दुखी हूँ, तो ब्लूज। और a type of slow sad music, दिल टूट गया है किसी का, किसी का सिलेक्शन नहीं हुआ है, किसी को किसी का प्रेमी या प्रेमिका छोड़ के चला गया है, तो वो जो संगीत सुनता है वो भी कहलाता है ब्लूज। अदरवाइज ब्लूज का जो नॉर्मली यूज, अ ब्लूज सिंगर, मतलब दुख भरे गीत गाने वाला व्यक्ति, दुख भरे गीत गाता है। और अत्याधिक उदास या निराशा, अब जीकर क्या करेंगे जब दिल ही टूट गया, ब्लूज, ठीक है। And a feeling of sadness, great sadness, बड़ी बहुत ज़्यादा आपको दुख है या डिप्रेशन, ठीक। तो आ, अब इन वर्ड्स को आप बस एक बार आ, आपको लिखना नहीं है, आपके पास पीडीएफ्स अवेलेबल है और बस आपको सुन लीजिएगा एक बार, और सब आपके पास जैसा आप यहाँ दिखाई पड़ रहा है वैसा ही आपके पास नोट्स में भी है। नेक्स्ट आपके पास आता है कर्ड। अब एक कर्ड एक ऐसा, जो ये ये आप स्लाइड देख रहे हो, ये आप एक मिनट में देख लोगे, लेकिन इसे प्रूव करने के लिए I took a lot of time. अब जो कर्ड वाटर है, मिल्क है, ये सब आते हैं अनकाउंटेबल Noun में, और अनकाउंटेबल Noun के लिए हम जानते हैं इनका प्लूरल नंबर नहीं बनाया जाता। तो जब मैं कर्ड की बात कर रहा हूं तो हम कर्ड्स का भी प्रयोग कर सकते हैं।
तो आप चाहें तो कर्ड्स लिखिए, अगर कर्ड्स लिखेंगे तो आपको जो वर्ब लगानी पड़ेगी प्लूरल लगानी पड़ेगी, जैसे कि यहाँ पे द कर्ड्स है, और अगर आप इसको सिंगुलर फॉर्म में लिखते हैं तो आप सिंगुलर वर्ब का यूज कर सकते हैं। The curd has separated from the whey. अब वे क्या होता है, गांव के रहने वाले बच्चे कई होंगे, मट्ठा या छाछ। The thin liquid that is left from milk after the solid part called curds have been has been removed. तो जो, अ, दही निकालने के बाद जो पानी बचता है उसे वह कहा जाता है। और इसका प्रयोग जो है, अ, फ्लोर को नीट करने के लिए, आटा गूंदने के लिए और कई प्रकार के कामों में, अ, किचन में लिया जा सकता है। तो अगर आपकी माँ आपको किचन में ले जाती है और चीज़ें सिखाती हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। तो दैट इज 90, ठीक है। अभी भी शायद, अ, फोर्थ वीडियो है जो हम केवल ग्रुप ए को लेके चल रहे हैं, और इससे आपकी नॉलेज पक्का एनहेंस होगी और कई वर्ड्स जो है आप नए सीख जाएंगे। नेक्स्ट, आ, अब जो आपके पास वर्ड है, आ, वो आने वाला है शेविंग्स, छीलन। ये पहले आ चुके हैं और मैंने इस वर्ड को शेविंग्स को इसके कंपैरिजन में आपको दिखाया था, ठीक है, इसको दिखाया था मैंने आपको। तो, आ, शेविंग्स, छीलन, और, आ, दिखाई देता हूँ आपको ये कैसी होती है। लकड़ी को छीलने के बाद जो हम इसको छीलते हैं ये कहलाती है शेविंग्स, ठीक है। नाउ यहाँ पे एक वर्ड और लिखा है, thin pieces cut from a piece of wood, specially etcetera, using a sharp tool, specially a plane. अगर मैं कहता हूं हमने इसको प्लेन से ही करा है तो आप कहोगे सर, uh, वायुयान से क्या मतलब है इसका? तो प्लेन का मतलब यहाँ पे जो है रंदा सुना होगा, ये वाला जो इंस्ट्रूमेंट होता है जो कारपेंटर यूज करते हैं इसे प्लेन कहा जाता है। ये वाला जो है, ये तो लकड़ी है, ये तो वुड है, और जो ये, ये निकल दिखाई पड़ रहा है, ये निकल रहा है, ये है शेविंग्स, ये पड़ी हुई है शेविंग्स, ठीक है। A tool used for making the surface of wood smooth, लकड़ी को चिकना करने के लिए इसको हल्के हल्के छीला जाता है, और जिस, अ, टूल का यूज करते हैं दैट इज कॉल्ड प्लेन। और जो ये छीलन निकली है इसे क्या कहते हैं, शेविंग्स। तो आपको समझ में आ जाएगा। जो चेहरे पे बनाते हैं बॉयज वो बगैर एस के हैं, शेविंग, ठीक है। तो अब आपको दिखाई पड़ेगा। नेक्स्ट पे हम चलेंगे और अब कहेंगे सर आप नाइन्टी फर्स्ट के बाद सर आप 36 पे आ गए। तो शीयर्स बड़ा कैंचा हमने देख, देख लिया, और शीयर किसी भेड़ की ऊन उतारना या काटना भी हम लोगों ने देख लिया। नाउ हम जो बात कर रहे हैं शीयर्स की कर रहे हैं। ये शीयर्स आप लोगों के घर पे कर्टेन्स होंगे। अब कर्टेन्स जो होते हैं थोड़े डार्क कलर के होते हैं, और ये क्या होता है, डायफेनस। डायफेनस कपड़े ऐसे कपड़ों के लिए प्रयोग किया जाता है जिसके आर पार दिखाई पड़े। तो जो डायफेनस वर्ड है, आ, पहले तो आप इसको सीख लीजिएगा अलग से, जो वर्ड है डायफेनस, और ये क्लोथ के लिए आता है, ऑफ क्लोथ्स, और इनको कहा जाता है सी थ्रू।
स्पेशली गर्ल्स के क्लोथ्स होते हैं आ, तो ट्रांसपेरेंट, काफ़ी ट्रांसपेरेंट होते हैं, इतने ट्रांसपेरेंट होते हैं कि बॉडी पार्ट्स भी दिखाई पड़ते हैं। बॉयज भी शर्ट्स पहन लेते हैं तो इनके बाइसेप्स ट्राइसेप्स दिखाई पड़ रहे होते हैं। तो ऐसा कोई भी कपड़ा जिसके आर पार दिखाई पड़ सके इज कॉल्ड डायफेनस। डायफेनस क्लोथ्स है ये, और डायफेनस तो एडजेक्टिव है, ठीक है। तो पहले हम इस वर्ड को देख लें कि डायफेनस क्या है। अगर ये समझ में आ गया हो तो हम समझ जाएँगे कि शीयर्स क्या होते हैं। तो कर्टन्स जब होते हैं तो कर्टन्स अगर लगा दिए जाते हैं, एंट्रेंस पे लगे होते हैं, तो लाइट को पास नहीं होने देते। तो आ, जो शीयर हैं वो ऐसे होते हैं, ये ये बड़े, आप अगर दूर से देखें तो बड़े हल्के कलर के होते हैं और इसमें से थोड़ी बहुत लाइट जो है दिखाई पड़ती है। Sheers allow lots of light while curtains block all और लॉट्स ऑफ लाइट। कर्टन थोड़े से ट्रांसपेरेंट नहीं होते और ये काफ़ी ट्रांसपेरेंट, हल्के पर्दे, हल्के हल्के रंग के पर्दे, कलर नहीं, आ, ऐसे पर्दे जैसे आर पार का दिखाई पड़ता है, बहुत ज़्यादा दिखाई नहीं पड़ता, और कर्टन्स में कुछ भी दिखाई नहीं पड़ेगा। तो दैट इज शेयर्स। ये जो लगे हुए हैं ये शेयर्स हैं, कर्टन्स नहीं है ये। कर्टन थोड़े से डार्क होते हैं और हैवी कलर के होते हैं, डायफेनस नहीं होते हैं, डायफेनस नहीं होते। तो आपके पास एक एडजेक्टिव आया और ये शेयर्स जो है, और ये शेयर्स को देखिएगा, आ, दोनों का जो प्रोनाउंसिएशन है वो सेम है, तो ये भी आपको समझ में आएगा कि भाई ये हमारे लिए नेसेसरी है। नेक्स्ट, टैक्टिक्स। टैक्टिक वर्ड सुना होगा। टैक्टिक इज एक्चुअली दांव, पेच, युक्ति, चाल, कोई तरीका। The manager discuss tactics with his team. Confrontation is not always the best tactic. यहाँ पे देखें तो सिंगुलर नंबर है, मैंने लिखा है काउंटेबल, यूजुअली प्लूरल ही आता है, लेकिन सेकंड मीनिंग में जब हम आर्मी की बात करते हैं, रण कौशल, रण कौशल, सैन्य दलों की कौशलपूर्ण व्यवस्था, the skillful arrangement and use of military forces, बस यहीं तक इज कॉल्ड टैक्टिक्स। तो कौन सा जनरल किसको आउटबिट करेगा, कौन से दूसरे जनरल को कैसे हराएगा, कैसे एक आर्मी दूसरे आर्मी को कैसे डिफीट करेगी, तो इसके लिए हमें टैक्टिक्स का यूज करना होता है। लेकिन आम जीवन में जो आप दे दांव पेच लाते हैं, सीरियल्स आते हैं, एक लड़की तंग करती है, एक लड़की तंग होती है, तो तंग करने वाली लड़की अलग अलग टैक्टिक्स यूज करती है, चाल, दांव, दांव चलती है। शकुनी को भी आप जानते हैं, शकुनी ने भी दांव चला पांडवों से आ, उनका राज्य छीनने के लिए। लेकिन जब हम आर्मी की बात करेंगे तो ये वर्ड टैक्टिक्स ही यूज किया जाएगा। 94 इज विसिसिट्यूड्स। पहले तो आप इस वर्ड की स्पेलिंग चेक करिएगा, वी आई सी आई विसी, फिर सी, फिर ट्यूड्स, विसिसिट्यूड्स, दो बार में बोला जाएगा इसको, विसिसिट्यूड्स।
ठीक है, एक रात ऐसा होगा कि एक व्यक्ति सोया और जब वो सोया तो उसको समाज पसंद नहीं करता, वो बिल्कुल होपलेस है और उसका समाज में कोई भी एक्नॉलेजमेंट या कोई भी रेस्पेक्ट नहीं है। लेकिन जब वो सुबह उठा तो पता लगा ये यूपीएससी टॉपर है। तो अचानक से रात ही रात में जीवन में बड़ा परिवर्तन आ गया और ये व्यक्ति आईएएस बन गया और इसने जीवन जीना शुरू कर दिया। और कुछ दिनों के बाद आ, इसने बहुत सारा पैसा इकट्ठा कर लिया, आ, नंबर दो का पैसा इकट्ठा कर लिया। फिर एक दिन सीबीआई ने इसको अरेस्ट कर लिया। अब फिर से वही स्थिति आ गई। तो विसिसिट्यूड्स का मतलब होता है जीवन में होने वाले उतार चढ़ाव, जीवन या स्थिति में के बदलाव, जीवन या स्थिति के बदलाव को हटा दीजिएगा, जीवन या स्थिति में आने वाले बदलाव और आने वाले उतार चढ़ाव। तो जीवन में उतार चढ़ाव चढ़ाता है। The vicissitudes of family life, कभी परिवार में खुशियां हो जाती हैं, कभी परिवार में गम हो जाता है। अगर आप एक प्राइवेट जॉब में हैं तो कभी अच्छा लगेगा, कभी ख़राब लगेगा, कभी आप हाई स्पिरिट्स में होंगे, कभी आप लो स्पिरिट्स में होंगे। तो जीवन में आने वाले उतार चढ़ाव, किसी भी क्रिकेटर के करियर को देखिए, कभी लगता है करियर खत्म हो गया, फिर लगता है कि नहीं ये तो ही he is rising from the ashes. ठीक, तो विसिसिट्यूड्स, विसिसिट्यूड्स दो बार सी बोलना है आपको, विसिसिट्यूड्स, और हमेशा इसमें एस लगा ही होगा। ठीक है, तो ये 94 हो गया वर्ड, और ये बहुत कॉमनली यूज वर्ड है जो आपके वोकैब में यूज किया जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं और आ, इस बार 94th है और ग्रुप ए के जो ये आ, तीन वर्ड्स हैं, एथिक्स, मोरल्स एंड मैनर्स। तो जो इनकी बात होती है एथिक्स, मोरल्स एंड मैनर्स की, आ, इनको मैं एक साथ दिखाता हूं आपको और समझाने की कोशिश करता हूं एथिक्स, मोरल्स और मैनर्स में अंतर क्या है। बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि बहुत क्लो, क्लोज टेस्ट में जब आप इसके मार्क करते हैं इन चीज़ों को तो बड़े नुएंसेज की नेसेसिटी होती है। प्रॉब्लम ये नहीं है कि Noun के टॉपिक को ख़त्म नहीं किया जा सकता, प्रॉब्लम ये है क्या Noun के टॉपिक को इस हिसाब से, इस तरीके से ख़त्म किया जा सकता है एक सीरियस एस्पिरेंट की क्या रिक्वायरमेंट्स पूरी होती हैं। तो मेरा कहना है हाँ हाँ आ, मैंने अपना बेस्ट फुट फॉरवर्ड रखा है और मैंने पूरी कोशिश करी है और थोड़ा टाइम ले रहा हूँ, लेकिन हाँ इन चीज़ों को मैं सिखा आपको दूंगा, तो इनको ढंग से सीखिएगा। एथिक्स का मतलब सभी वही मोरालिटी से संबंधित है, ये नैतिकता वगैरह से संबंधित है, लेकिन इनके नुएंसेस देखिएगा आज। एथिक्स, उचित अनुचित का विचार, रूल्स और principles of behaviour, profession, organisation, community.
एज ए टीचर मैं कई बार ऐसी सिचुएशन में आता हूँ कि स्टूडेंट्स कहते हैं सर हमारा बर्थडे है, हमारे बर्थडे में आइएगा। लेकिन एज ए टीचर जो मेरा रोल है वो मैं आपके साथ पार्टीज नहीं कर सकता। तो अगर व्यवसाय में आप किसी नैतिकता का पालन करते हैं, अगर मैं एक डॉक्टर हूँ और एक पेशेंट मेरे पास आता है, उसकी जो भी प्रॉब्लम है तो मैं उसको लेकर उसका मजाक नहीं उड़ाऊंगा और अपने दोस्तों को या उसके दोस्तों को बताऊंगा अबे इसे तो ये प्रॉब्लम है। तो डॉक्टर्स के एथिक्स ये अलाउ नहीं करते कि वो अपने पेशेंट की जो डिजीज़ है या पेशेंट की जो प्रॉब्लम है उसे सोशल मीडिया पर शेयर करें। ऐसे टीचर्स के एथिक्स हैं कि टीचर जो है स्टूडेंट्स के साथ पार्टी नहीं कर सकते या नहीं करनी चाहिए। अब वो बात अलग है कि टीचर जो है आ, बच्चे कम डांस कर रहे हैं, टीचर ज़्यादा ठुमके लगा रहा है, तो इसमें फिर मैं कुछ नहीं कहूँगा। आई डोंट नो कि ये चीज़, ये टीचर्स अपने एथिक्स को फॉलो करते भी हैं या नहीं करते। तो व्यवसाय में जिस नैतिकता का पालन किया जाता है, व्यवसाय है, कोई संगठन है, तो आ, आप कहेंगे the ethics of Microsoft, our company has high standard of professional ethics. आपके पास आपके रेसेज, आप किस प्रजाति के हैं, आप किस रीजन के हैं, आप किस रिलीजन के हैं, इसको लेकर आपके साथ कोई भी पार्शियलिटी या प्रेजुडाइज नहीं होगा। आपको इवेल्युएट किया जाएगा आपके टैलेंट के बेसिस पर। तो एथिक्स डॉक्टर्स के एथिक्स होते हैं, टीचर्स के एथिक्स होते हैं, है ना, मैनेजर्स के एथिक्स होते हैं। तो व्यवसाय में पालन की जाने वाली नैतिकता को कहा जाता है एथिक्स। और रूल्स और प्रिंसिपल्स ऑफ बिहेवियर वो तो डिक्शनरी डेफिनेशन है। Then we come to morals, specially in matters of sexual relationships. Actually India जिस प्रकार की सोसाइटी है, uh, वहाँ पर मोनोगैमी, uh, एक व्यक्ति स्पेशली हिंदू रिलीजन में और प्रैक्टिकली हर रिलीजन में uh, एक व्यक्ति एक महिला के साथ uh, विवाह करता है और जीवन पर्यंत थ्रू आउट द होल लाइफ वो उसी के साथ रहता है। लेकिन जो हमारी वेब सीरीजेज हैं, वेब सीरीज आती है, और वेब सीरीज, सीरीजेज नहीं, गलती से बोल दिया मैंने, वेब सीरीज जो है एक्चुअली ये हमारे जो कल्चर पे चोट कर रही हैं। ये दिखाती है कि एक पुरुष के तीन महिलाओं से संबंध है। तो अगर ऐसा व्यक्ति या ऐसी महिला जिसका अपना पति या पति के पत्नी के अलावा किसी और से संबंध है, तो मैं कहूँगा a man of low morals, a woman of low morals. तो सेक्सुअलिटी, शारीरिक संबंध के संबंध में जो प्रिंसिपल्स ऑफ गुड, ये सारे प्रिंसिपल्स ऑफ गुड बिहेवियर ही हैं। अगर हम तीनों वर्ड्स को एक साथ देखें तो प्रिंसिपल्स ऑफ गुड बिहेवियर ही है ये, प्रिंसिपल्स ऑफ गुड बिहेवियर। तो तीनों को अगर एक कॉमन चीज में लिखा जाए, प्रिंसिपल्स ऑफ गुड बिहेवियर, किसी व्यवसाय के क्षेत्र में आ जाए तो एथिक्स है, सेक्सुअल रिलेशन के केस में आ जाए तो मोरल्स है। अब young people these days have no morals, तो कहने की जरूरत नहीं है, आ, आ, आप समझ सकते हैं इसको।
मतलब सही गलत का ज्ञान नहीं है, किसके साथ कैसा व्यवहार करना है पता नहीं है। स्पेशली मैं बोल रहा हूँ, specially in matters of sexual relationships. तो जितनी भी आपको हॉलीवुड की मूवी दिखाई पड़ेंगी तो पति पत्नी के बीच में लॉयल्टी उनका कोई भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग पार्ट नहीं होता। नेक्स्ट और लास्ट वर्ड जो हमारा इस शीट का है वो मैनर्स। टेबल पर बैठे हैं तो कैसे खाना खाना है, आपके यहाँ गेस्ट आए हैं, आप होस्ट हैं तो आपको कैसे बिहेव करना है, ये सोसाइटी और कल्चर में जो व्यवहार होता है उसे कहा जाता है manners. It is bad manners to show the soles of your feet. कोई आ गया और आप जूते ऊपर करके बैठ गए तो मैं बोलूंगा यू हैव नो मैनर्स। आप एक साथ तीन तीन गर्लफ्रेंड रखे हुए हैं और आ, किसी भी गर्लफ्रेंड के साथ सीरियस नहीं है, मैं बोलूंगा यू हैव नो मोरल्स। आप एक टीचर होके स्टूडेंट के साथ फेसबुक पे चैट कर रहे हैं, यू हैव नो एथिक्स। तो तीनों को मैंने समझा दिया और तीनों को आप एक साथ देख लीजिए। तीनों का मतलब है principles of behaviour, principles of behaviour, principles of behaviour, good good उठाइए, और ये पोलाइट बिहेवियर, ये भी मैनर्स ही है। तो अगर आप इसको समझ चुके हैं तो आप ग्रुप ए जो वर्ड्स हमेशा Noun में यूज किए जाते हैं, जो प्लूरल नंबर में यूज किए जाते हैं, उसको हमने सीख लिया। और हाँ, टाइम लगा, ऑफ कोर्स टाइम लगा, बट अब आप देखिएगा जब आपने पहला वीडियो देखा और जब आप यहाँ खड़े हुए हैं तो आपके नॉलेज में क्या डिफरेंस आता है। तो ये ग्रुप ए इसके साथ कंक्लूड हो जाता है। अब हमारे पास कुछ वर्ड है, ये वर्ड थोड़ा सा ग्रुप ए के लास्ट में दिए गए हैं। जैसे स्पेक्टिकल्स है तो मैंने स्पेक्टिकल भी सिखाया। अब ये शू जो आता है, जूते जो पहनते हैं उसको हम बोलते हैं शूज। तो I have bought a pair of new shoes, मैंने नए नए जूते खरीदे हैं। तो क्या हमारे पास क्या शू वर्ड नहीं है? हाँ शू है, और एक वर्ड हमारे पास ये भी शू है। अब हम इन दोनों को ये, अगर हम जो जूते पहनते हैं अगर हम उसका यूज करेंगे तो वो उसे शूज ही लिखा जाएगा, ठीक है। लेकिन शू वर्ब की तरह, और इसकी सेकंड फॉर्म जो है वो शॉर्ट और थर्ड फॉर्म शॉर्ट है, और इसकी जो सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म है वो शूड है। तो फिलर्स के लिए, क्योंकि मैंने कई बार, मेरा मेरा एक्सपीरियंस बहुत है पढ़ाने का, और मैं स्टूडेंट्स को देखता हूँ स्टूडेंट्स रटने की कोशिश करते हैं, रट के आप कुछ पार्ट तो निकाल सकते हैं, लेकिन अधिकतर पार्ट कंपटीशन का आप नहीं निकाल पाएंगे जहां पे लॉजिकल थिंकिंग की नेसेसिटी होती है, तर्क शक्ति की जरूरत होती है, तर्क शक्ति, वहां पर आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। तो शू नाल लगाना, to put horse shoes on a horse, horse shoe घोड़े की नाल। अब ये शू करना, हुश भगा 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 ऐसे, भगा ऐसे, ऐसे करना शू, बाहर करना, डराकर भगाना। To make an animal or a child go away specially because they are annoying you. अगर आपके पास में एक सांप आ जाए तो आप उसे नहीं बोलोगे आजा आजा गले लग जा, हट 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 हट।
ऐसे करो, कुत्ता आपको एकदम से लिक करने लगे, एक डॉग, तो पीछे करोगे, तो आप क्या कर रहे हो उसे, आप शू कर रहे हो, shoo shoo, he shoot the kids out of the chicken kitchen, chicken नहीं kitchen, he shoot the kids out of the kitchen, उसने बच्चों को भगा दिया वहाँ से, बाहर नहीं, बाहर जाके खेलो, बहुत शोर कर रहे हो तो, तो शू करना। तो इन दोनों का डिफरेंस देख लीजिएगा। और जूते तो हम पहनते ही हैं, तो वहाँ पे तो शूज ही लिखा जाएगा, ठीक है ना। विद दिस एक्चुअली एक बर्डन मेरे ऊपर से ख़त्म हो गया कि हम Noun में आगे बढ़ रहे हैं, और Noun में आगे बढ़ना एक्चुअली इस टॉपिक ने मेरी जान ले ली। इस टॉपिक ने जान इसलिए ले ली मेरी क्योंकि मुझे बहुत कुछ अरेंज करना पड़ा, और अपनी नॉर्मल लाइफ जो है मेरी और मेरे जो बैचेज चलते हैं उनके साथ में से कर लेना, मान लीजिए it was a Herculean task, बहुत कठिन था मेरे लिए, और उस पर फिर वीडियो बनाना ये और भी मुश्किल हो जाता है, ठीक है। चलिएगा, ये Nouns जो होते हैं ग्रुप बी, इसमें भी काफ़ी डिस्कशन किया जाता है, और एक आप इस जो ये नोट्स मैं आपको दे रहा हूँ, जो वीडियो मैं समझा रहा हूँ आपको, ये बिल्कुल अपडेटेड और ऑथेंटिकेटेड वीडियोज हैं। ये ये यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा व्यूज गैदर करने के लिए बनाए गए वीडियो नहीं है। नाउ देखिएगा, these nouns look plural in form, दिखते हैं plural but have singular meaning and therefore take a singular verb. अभी ग्रुप ए में जो आए दिखते भी प्लूरल हैं, उनका सिंगुलर फॉर्म नहीं है, और सिंगुलर फॉर्म नहीं है तो प्लूरल वर्ब लेंगे और प्लूरल ही प्रोनाउन लेंगे। ये दिखते हैं प्लूरल लेकिन है सिंगुलर। तो इसमें आता क्या क्या है, इसमें डिस्क्रिप्टिव नेम्स ऑफ कंट्रीज हैं, टाइटल्स ऑफ बुक्स हैं, गेम्स एंड स्पोर्ट्स हैं, डिजीजेज हैं, ब्रांचेज ऑफ लर्निंग हैं, और कुछ मिसलेनियस Nouns हैं, थोड़े से और Nouns भी हैं। तो अब हम इनको वन बाय वन देखते हैं, और इसमें काफ़ी डिस्कशन यहाँ पर भी है, that is from knowledge point of view, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव नेम ऑफ कंट्रीज जैसे कि United States, United Arab Emirates, UAE, तो ये दिखते प्लूरल हैं। UAE is is a Islamic country, ठीक है, तो इज लगाया जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर आर, यहाँ पर आर का यूज नहीं किया जाएगा, यहाँ पर इज का यूज किया जाएगा दोनों के साथ। Then we have titles of books, तो किताबों के नाम, टाइटल्स जो कि दिखते हैं plural. Arabian Nights is a good novel या is a good story, Arabian Nights are नहीं आएगा, ये बुक्स के नाम है। Then we have games and sports, billiards, aquatics, gymnastic, athletics, darts, draughts, checkers, marbles, कंचे, dominoes, rounders, snakes and ladders, सांप सीढ़ी भी आप खेलते हैं। तो दिखते हैं प्लूरल, आ, लेकिन ये इनको जो वर्ब दी जाएगी वो सिंगुलर दी जाएगी। थोड़ा बहुत अभी जो अंडरलाइन है उनको मैं थोड़ा डिस्कस कर दूँगा, ठीक है।
डिजीजेज, मम्स है, मिजल्स है, रेबीज है, रिकेट्स है, शिंगल्स है, डायबिटीज है। Diabetes is a serious problem, तो डायबिटीज के साथ आर का प्रयोग नहीं किया जाएगा। और इतने होशियार तो आप भी हैं कि ये दिखते ही प्लूरल हैं, लेकिन वास्तव में ये सिंगुलर है, ठीक है। Now we come to fifth part and the branches of learning. Mechanics, civics, linguistics, phonetics, classics, genetics, forensics, geriatrics, paediatrics. जो ये अंडरलाइन है इनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं, मतलब मैकेनिक्स को हम अंडरलाइन डिस्कस करने नहीं जा रहे हैं। और ये कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सीरियस है, थोड़ा सीरियस पार्ट है ब्रांचेज ऑफ लर्निंग वाला। And then we have some other nouns, news है, इनिंग्स है। ये जो पर्टिकुलर वर्ड है इनिंग्स, तो आज मैं आपको इनिंग भी दिखा दूंगा, मतलब आज अगर नहीं आया इस वीडियो में तो इस ग्रुप बी में जरूर आएगा। समन्स, ये एक्चुअली एक सिंगुलर नंबर है। शैम्बल्स सिंगुलर नंबर है। क्रिकेट में कहते हैं हेड, हेड नहीं हेड्स, हेड्स और टेल्स। मोलासेज, ये आ, कुछ Nouns हैं। तो अब हम इनको देखते हैं। डिस्क्रिप्टिव नेम्स ऑफ कंट्रीज और टाइटल्स ऑफ बुक्स में तो कुछ डिस्कस करने की जरूरत है नहीं, ये तो दिखते हैं प्लूरल, लेकिन इनके साथ जो वर्ब यूज की जाती है वो सिंगुलर आती है। तो हम थर्ड कैटेगरी से आते हैं, that is games and sports. Aquatics पानी में खेले जाने वाले खेल, जिम्नास्टिक्स जो जिम्नास्टिक्स आप जानते हैं यार, मैं इसको कैसे एक्सप्लेन करूंगा ये। एथलेटिक्स भाग दौड़ वाले खेल, जिम्नास्टिक कूदने फांदने वाले खेल, जिम्नास्टिक्स जो होते हैं। अब हम जो देखते हैं यहाँ जो वर्ड है बिलियर्ड्स, ये बिलियर्ड नहीं बोलोगे, बिलियर्ड्स। अब इसमें स्नूकर्स भी होते हैं, पूल्स भी होते हैं, तो वो तो मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा कि वरना लगेगा क्रिकेट मैगजीन हो गई, स्पोर्ट्स मैगजीन की तरह मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, वो मैं नहीं करूँगा। लेकिन अगर आपको क्यूरियोसिटी है कि बिलियर्ड्स और स्नूकर में क्या डिफरेंस है तो वो आप चेक कर सकते हैं। ये बिलियर्ड्स होते हैं। Then we have darts. Dart एक, एक डार्ट बोर्ड होता है और ये डार्ट्स हैं। हम इसको यहाँ पे आ, कोशिश करते हैं यहाँ पे मार्क किया जाए। A game in which you throw darts, ये तो ये क्या होगा, darts, object like a small arrow at a round board with numbers on it. तो आपको नंबर्स पे मार्क करना होता है कि कैसे खेलते हैं, मैंने तो कभी खेला नहीं है, लेकिन the game is called darts. तो डार्ट्स आर नहीं, darts is my favourite game. अगर मैं इनकी बात करता हूं तो five darts are missing, six है, फाइव मिसिंग है, तो मैं इस एरो लाइक ऑब्जेक्ट की बात कर रहा हूं। और गेम को क्या कहा जाएगा, डार्ट्स कहा जाएगा। Then we have draughts and dominoes. अब डोमिनोज का मतलब नाम सुनते ही ये वाली स्पेलिंग नहीं है, उसमें ई नहीं है, डोमिनोज। तो ये कुछ गेम्स हैं, आ, ये ऐसे होते हैं और ड्रॉट्स ऐसे होते हैं, आप चेक कर सकते हैं और इसको कैसे खेलते हैं। बिलीव मी, मुझे बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं है क्योंकि मैंने कभी खेला नहीं।
तो हमारे पास बिलियर्ड्स हो गया, हमारे पास डार्ट्स हो गया, हमारे पास ड्रॉट्स हो गया, हमारे पास डोमिनोज हो गया, देन डार्ट्स, तो गेम हो गया। अब uh, जो पहला हमने सेट किया वहाँ पे कई वर्ड्स हैं, जैसे एक्सप्लॉइट है, एक्सप्लॉइट है, एक्सप्लॉइट्स, तो लेकिन वर्ब होती है एक्सप्लॉइट, स्पॉइल्स के केस में स्पॉइल, कई वर्ब्स भी थे। तो डार्ट एक्चुअली जो है एक वर्ब की तरह भी आ सकता है, अचानक से कहीं चले, एक तरफ चले जाना, भाग जाना। और rabbit darted across the field, अचानक से एक रैबिट आया और भाग गया एक तरफ। She darted an angry glance to look at somebody sudden, जल्दी से देखना, ऐसे जल्दी से देखना। ऐसे आ, शादी में जाते हैं, कुछ लड़के लड़की आते हैं, लड़के लड़कियों को देख लेते हैं और लड़कियां लड़कों को देख लेती हैं, और आपकी एज ग्रुप की बात है तो आप तो इसको समझेंगे भी। She darted an angry glance, she darted a loving glance, उसने मुझे प्यार से जल्दी से देख लिया। और ठीक है, तो ये तो आप समझ सकते हैं, डार्ट अचानक से एक तरफ चले जाना और जल्दी अचानक से किसी को देख, जल्दी से देखना ताकि वो देखना लगे हम देख रहे हैं। तो आप आपकी एज ग्रुप के लिए अप्रोप्रिएट वर्ड्स हैं। अदरवाइज जब फिलर्स में आएंगे, क्लोज टेस्ट में आएंगे तो प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। तो ये हो गया। नाउ राउंडर्स बेसबॉल का एक गेम, बेसबॉल जैसा एक गेम होता है और ये ब्रिटेन में खेला जाता है। तो राउंडर नहीं होगा, राउंडर्स होगा। अब हमें आ, क्या ज़रूरत है इसकी? कोई ज़रूरत नहीं है। आ, लेकिन ये पेपर सेटर आपसे आ, पूछेगा, आ, वो आपसे नहीं पूछेगा कि आपने पढ़ा इसको या नहीं पढ़ा, वो तो दे देगा जो मन करेगा उसका। और जब आप आ, इनके आंसर देखेंगे तो हम जैसे टीचर क्वेश्चन देखने के बाद फिर कहीं से जाके आंसर चेक करते हैं और फिर आप लोगों के आगे आगे हम लोग हीरो बन जाते हैं। ऐसा नहीं है कि हमें सब आता है, हमें भी पढ़ना पड़ता है, हमें भी अपडेटेड रहना पड़ता है और आपको इंग्लिश के अलावा और सब्जेक्ट्स में भी अपडेटेड रहना पड़ता है। तो आपका जो टास्क है हमारे टास्क से ज़्यादा चैलेंजिंग है, ज़्यादा डिमांडिंग है। आपके तुलना में मेरा काम आसान है, मुझे केवल इंग्लिश को हैंडल करना है, डिटेल में करना है और आपके काम को आसान कर देना है, ये मेरा काम है। राउंडर्स, ठीक है। देन वी हैव, अभी आपके पास आया था word draughts, D R A U G H T S, draughts, ठीक है। नाउ थोड़ी हम वोकैब वाले पार्ट को भी लेंगे। तो जो ड्रॉट है, अकेला ड्रॉट, अकेला ड्रॉट, एस बगैर एस के बगैर, आ, कमरे में आने वाली ठंडी हवा का झोंका, जाड़े चल रहे हो और थोड़ी सी कहीं खिड़की खुली रह जाए और जो ठंडी हवा आ रही होती है, ट्रेन में आप जा रहे हैं दिसंबर में और किसी ने खिड़की खोल दी, अचानक से ठंडी हवा का झोंका आता है, दैट इज कॉल्ड डार्ट। और इसे अमेरिकन इंग्लिश में ड्राफ्ट कहा जाता है। Can you close the window, I am in a drought, I am in a drought एक गेम है।
तो I am in a drought मतलब a draught coming under the door, तो जो जमीन के दरवाजे के नीचे थोड़ी सी जो जगह है वहाँ से ठंडी हवा आ रही है, तो कमरे में आने वाली ठंडी हवा का झोंका। सेकंड मीनिंग, एक समय में निगले गए तरल पदार्थ की मात्रा, मादक पेय। तो एक बार में जितना दारू पी जाती है, जितनी बियर पी जाती है, that is called draught. The amount of liquid, specially alcoholic drinks होते हैं, swallowed at one point, at one time. बहुत ज़्यादा मैं इसके, अ, मैं because I am a teetotaler, I don't drink, तो मुझे बहुत ज़्यादा इसकी टर्मिनोलॉजी के बारे में पता नहीं है, क्योंकि मैं ऐसे लोगों के साथ बैठना पसंद नहीं करता जो ड्रिंक करते हैं। तो, आ, आई एम सॉरी, मैं इससे ज़्यादा आपको जानकारी दे नहीं पाऊंगा, लेकिन अमेरिकन इंग्लिश में इसे ड्राफ्ट कहा जाता है, ध्यान रखिए। वन वर्ड में ये वर्ड खूब पूछे जाते हैं। The amount of alcohol, uh, drunk at one time या swallowed at one time, that is called draught. कमरे में आने वाली ठंडी हवा, ये भी ड्रॉट है। और आप एक और देखिएगा, तरल दवा की खुराक, a medicine in a liquid form, ठीक है। तो, अ, यहाँ पे, अ, दवा की खुराक है, जितनी दवाई पी जाती है और जितनी दारू पी जाती है वो ड्रॉट है, और ठंडी जो हवा है वो भी ड्रॉट है। तो इसमें D R A U G H T है ड्रॉट, और एस लगाने से हमारे पास क्या बनता है, आ, वो एक गेम है ड्रॉट्स। लेकिन हमारे पास ये ड्रॉट तो हो गया, फिर हमारे पास सूखा भी आता है ड्रॉट। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक ए है D R A U G H T, और यहाँ पर क्या है D R O U G H T है, ड्रॉट। और इस केस में इसका प्लूरल नंबर बनाया था ड्रॉट्स। आ, पहले वीडियो में मैंने कहा कि हमारे पास जो, आ, लैंग्वेज की प्रॉब्लम है, हिंदी में कई वर्ड्स काउंटेबल हैं लेकिन इंग्लिश में वो अनकाउंटेबल हैं, एंड वाइसा वर्सा। तो आपको अगर सूखे पड़ गए तो ड्रॉट्स बोला जाता है। अब अकाल, अब अकाल का हिंदी में एज सच आप प्लूरल नंबर नहीं बना सकते, लेकिन फेमाइंस बोला जाता है। तो जब ड्रॉट, ये तो ड्रॉट क्लियर हो गया, ठंडी हवा का झोंका, आ, एक बार में जितनी दारू पी जाती है उसकी मात्रा या जितनी दवाई पी जाती है उसकी मात्रा। अब जब हम ड्रॉट कहते हैं सूखा, a long period of time during which there is very little or no rain, तो बहुत दिनों तक बारिश नहीं पड़ती, बहुत दिनों तक। अब famine, extreme lack of food over a long period of time, बहुत लंबे समय तक खाने के खाद्य पदार्थों की कमी जिसकी वजह से कई लोगों की मृत्यु हो जाती है, उस स्थिति को फेमिन कहा जाता है, अकाल कहा जाता है। कई लोग फेमाइन या फेमिन आप जो प्रोनाउंस करना चाहें करिए, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं है। तो हम लोगों ने जो कहानी शुरू करी थी वो शुरू करी थी ड्रॉट्स, जो कि एक गेम है, फिर D R A U G H T S, फिर हम इस ड्रॉट पे आए, आ, आने वाली ठंडी हवा और लिक्विड और अल्कोहल की मात्रा, और फिर हम इस ड्रॉट पे आए और फेमाइन पे आ गए। ठीक है, वोकैब को भी एनहेंस करिए, पढ़ने का जो मौका मिले आप पढ़िए। Then we come to this word, diseases पे आते हैं, मम्स है, मिजल्स है। अगर आपको मन करता है इनको पढ़ने का तो पढ़ लीजिएगा। एज सच एक कभी भी वन, वन वर्ड में आ सकते हैं बस कि, अ, अ, आ, लिख दिया the disease that causes the neck to swell. अब आपको ये तो मालूम नहीं है कि क्या होती है, तो मम्स कहलाते हैं इसे, गलसुआ, एक संक्रमणशील रोग जिसमें गर्दन सूज जाती है। मिजल्स खसरा, अब मिजल्स को आपने पढ़ लिया है, बीमारी है जो दिखाई पड़ती है प्लूरल लेकिन है सिंगुलर। लेकिन अगर कल वन वर्ड में आ जाए मिजल्स क्या होते हैं देख लीजिएगा। A disease infection, sorry, a disease in which the body feels hot and the skin is covered in small red spots. तो खसरा ये होता है। तो जरूरी नहीं है आप इसे लर्न कर लें, आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, बट एक बार पढ़ लेंगे तो कोई नुकसान भी नहीं होगा। मम्स हो गया, इसमें नेक में स्वेलिंग आ जाती है और मिजल्स में हमारी बॉडी पर रेड स्पॉट्स हो जाते हैं। देन वी हैव रेबीज, एक ऐसा रोग है जो इस रोग से ग्रस्त पशु के काटने से किसी व्यक्ति को होता है। जनरली सुना होगा कुत्ते को जो है रेबीज होता है। A disease of animals specially dog that causes madness and death. अगर रेबीज से ग्रस्त कुत्ते ने किसी व्यक्ति को ये काट लिया, किसी व्यक्ति को काट लिया तो उसको भी रेबीज हो जाएगा। A person can get it if he is bitten by the animal that has the disease. Rabies आपने सुना होगा ना। जो रेबीज की बीमारी है वो किसको होती है? एनिमल्स स्पेशली डॉग्स को होती है, ठीक है। अब एक व्यक्ति को लेट्स सी किसी भी व्यक्ति को काट लिया तो उससे क्या होगा? उससे हो जाएगा हाइड्रोफोबिया। रेबीज में एक्चुअली कुत्ते जो है पानी से डरते हैं और आदमियों को रेबीज नहीं होता। अगर रेबीज से ग्रस्त कुत्ते ने किसी व्यक्ति को काट लिया उसे हो जाएगा hydrophobia, extreme fear of water which happens with rabies infections in humans. तो समझिए क्या प्रोसेस को। कुत्ते को कौन सी बीमारी होगी? रेबीज। और रेबीज से ग्रस्त कुत्ते ने अगर किसी आदमी को काट लिया तो आदमी को जो बीमारी होगी वो क्या होगी? हाइड्रोफोबिया। ऐसा व्यक्ति पानी के पास जाएगा नहीं और इसकी भी डेथ हो जाती है, ये भी मर जाएगा। तो दो रेबीज इंसानों को नहीं होता। रेबीज से अब मैंने समझा दिया, आपको समझ में आ गया रेबीज, ठीक है। Then we have the word rickets, सूखा रोग होता है और disease cause by lack of good food, सूख जाते हैं कई लोग, rickets. And then we have the word shingles, कच्ची दाद। आ, मैंने इसके वीडियो फोटोज नहीं डाले वरना आपको वॉमिटिंग आ सकती है, इसलिए मैंने डाले नहीं। ये नसों की बीमारी जिसमें त्वचा पर दर्द भरे चकत्ते हो जाते हैं, हिंदी है। A disease that affects the nerves and produces a band of painful spots. Measles में क्या होते हैं? रेड स्पॉट्स हो जाते हैं, इसमें पेनफुल पेनफुल स्पॉट पर छुओगे दर्द होगा, तो शिंगल्स ऐसे ऐसे करोगे बहुत दर्द होगा ये, तो मत जाइएगा इसके अंदर में, बस आप ध्यान लीजिएगा मम्स है, मिजल्स है, रेबीज है, रिकेट्स है, शिंगल्स है, डायबिटीज है। अब शिंगल्स वर्ड तो हमारे पास आ गया। Then we have the word shingle.
अब आप कहोगे सर ये तो बीमारी होती है, नहीं, आ, आ, आप नदी किनारे जाइए तो वहां पर आपको पत्थरों का ढेर मिल जाएगा, समुद्र पे भी मिल जाते हैं, ऑन अ बीच और at the side of a river, तो वो शिंगल होता है, ठीक है, वो शिंगल है। एंड, uh, आपके पास mumps, measles, rabies, rickets, shingles, shingles बीमारी है और शिंगल एक अनकाउंटेबल Noun है, a mass of small smooth stones. तो बच्चे जब जाते हैं गंगा जी के किनारे खेलने, हरिद्वार में जाएंगे तो आपको बहुत पत्थर मिलेंगे पड़े हुए, तो उस पत्थर के ढेर को कहा जाता है शिंगल, ठीक है। तो सारी बीमारियां भी हो गई। अब हम आते हैं फिफ्थ पार्ट पे, and that is branches of learning. Branches of learning में हमारे पास जो ये ब्रांचेज हैं इनको एक बार चेक कर लेते हैं और सारा कॉज ऑफ कंसर्न इन्हीं चीज़ों को लेकर है। तो आ, इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में ले लेता हूँ और इस वीडियो में भी काफ़ी आपके लिए मटेरियल है, एमुनिशन है, काफ़ी हथियार है आपके पास, काफ़ी मतलब गोला बारूद हो गया आपके पास। इसको मैं ढंग से आपको नेक्स्ट वीडियो में कराता हूँ और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इन चीज़ों को एक बार नोट्स में चेक करिएगा। वो थोड़ी सी कंफ्यूजिंग दिखाई पड़ सकती हैं, लेकिन जब मैं उसको आप एक बार पढ़ लीजिए और जब मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा तो आपके लिए चीज़ें काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिबल हो जाएंगी। Thank you very much, bye bye, happy learning.